नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। ये इम्तिहान पब्लिकेशन का जो हम सेट कर रहे हैं, ग्यारह सेट हैं, उसमें से आज सातवां सेट हम कंप्लीट कर लेंगे। ओके, ग्यारह में से सात आज कंप्लीट हो जाएगा और आने वाले एक से दो दिन तीन दिन में वो बाकी भी कंप्लीट हो जाएंगे। ओके, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे जिसमें से एक सौ चालीस हम लोग करेंगे और आपको टेस्ट अटेम्प्ट करना, हर एक क्वेश्चन को वीडियो पॉज करके अटेम्प्ट करना और मुझे अंत में अपना स्कोर ज़रूर बताना। मुझे मत भी बताना तो अगर आपका स्कोर बढ़ रहा है समय के साथ। हम लोगों ने बहुत सारे टेस्ट किए हैं बंधुओं, अगर आप चाह के चैनल पर देखोगे ना तो sixty seventh BPSC test series नाम से एक प्लेलिस्ट होगा, उसमें बहुत सारे टेस्ट मिलेंगे आपको। इम्तिहान पब्लिकेशन का अलग से टेस्ट सीरीज़ का सेट प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे बहुत सारे, है ना। तो टेस्ट ज़रूर करिए, रोज़ कम से कम एक Bpsc में आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा, प्रीलियम तो श्योर हो ही जाएगा। पहला क्वेश्चन है कि ऋग्वेद में किस नदी को नदीतमा कहा गया है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए इस तरह क्वेश्चन। इसका आंसर हो जाएगा सरस्वती नदी को नदीतमा कहा गया है। सबसे अधिक बार किस नदी का जिक्र हुआ है? तो सिंधु नदी का सबसे अधिक बार जिक्र किया गया है ऋग्वेद में। लेकिन नदीतमा यानी कि पवित्र नदी की संज्ञा किसको दी गई है? तो सरस्वती नदी को दी गई है। निम्न से किस वंश के शासक ने अवंती महाजनपद को मगध साम्राज्य का हिस्सा बना लिया था? दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा? शिशुनाग वंश के। ओके, शिशुनाग वंश का शासक था, वंश के अंत्य अवंती महाजनपद को मगध में मिला लिया था, जो कि मौर्य वंश के अंत तक मगध का हिस्सा ही रहा। इस विजय के साथ मगध और अवंती की सौ वर्ष पुरानी शत्रुता का भी अंत हो गया था। ओके, और शिशुनाग वंश के किस शासक ने अवंती को मिलाया था? तो शिशुनाग ही था जिसने मिलाया था। दूसरा शासक कालाशोक था इसका। जैन संप्रदाय के तेईसवें तीर्थंकर की पहचान करें तो तीसरे का आंसर क्या हो जाएगा? इनका नाम था पार्श्वनाथ। ओके, और चौबीसवें तीर्थंकर तो कौन हुए हैं? तो जैन मान्यता के अनुसार इस पंथ में चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। सबसे अंत में कौन है? महावीर स्वामी जी हैं और तेईसवें पार्श्वनाथ जी हैं। और बस यही तो है, और क्या बताऊं मैं इसमें। निम्न से किस शिलालेख में मौर्य शासक अशोक कहता है कि देवताओं का प्रिय धम्म विजय को सबसे मुख्य विजय समझता है, है ना। तो चार का आंसर क्या हो जाएगा? तेरहवें शिलालेख में वो कहता है ऐसा। ओके, उपयुक्त लेख मौर्य सम्राट अशोक के तेरहवें शिलालेख में वर्णित है। अशोक के शासन का आठवें वर्ष में कलिंग युद्ध हुआ था। इसके बाद अशोक ने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था। उसके बाद तो कहानी आप सबको पता ही है। पुरंदर की संधि डैश के मध्य हुई थी, तो पांच का आंसर क्या हो जाएगा? जय सिंह और शिवाजी के मध्य हुई थी, छत्रपति शिवाजी के मध्य और जय सिंह के मध्य हुई थी। ओके, आगे चलते हैं। और पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो सोलह सौ पैंसठ में जयसिंह ने पुरंदर के किले पर सख्त घेराबंदी की थी और उसी समय इसकी पुरंदर की संधि हुई थी। बस यही तो है इसमें। अगला है गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन निम्न किस गुरु ने किया था? तो छठे का आंसर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव जी ने गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किया। इनका टाइम पीरियड क्या है बंधुओं? पंद्रह सौ तिरसठ से सोलह सौ छः ईस्वी तक है।
दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित कर दिया था? तो सात का आंसर क्या हो जाएगा? ये अपने बड़े ही अनोखे फैसले के लिए जाना जाता है ये शासक एम बी टी मोहम्मद बिन तुगलक, है ना। और इसने क्या किया था? सांकेतिक मुद्रा प्रणाली भी चलाया था। जब दोआब में अकाल पड़ा हुआ था तब दोआब में इसने कर लगा दिया था। तो इस तरह के अजूबे फैसले करता था एम बी टी। मुगल काल में हिंदू धर्म ग्रंथ रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया था? तो आठ का आंसर क्या हो जाएगा? बदायूनी ने किया था, बदायूनी। और ग-, लीलावती जो पुस्तक है इसका किया था फैजी ने अनुवाद। और महाभारत का नकीब खां, बदायूनी, अबुल फजल, फैजी एवं अन्य ने मिलकर किया था। अथर्ववेद का किसने किया था? तो बदायूनी प्रारंभ में, और हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने बाद में किया था। राजतरंगिणी जो पुस्तक है उसका मोहम्मद शाहबादी ने किया था और रामायण का भी बदायूनी ने ही अनुवाद किया था। मुगल काल के सारे बुकों के आप अनुवाद मिल जाएंगे पीडीएफ में। बौद्ध धर्म में धर्म चक्र प्रवर्तन का संबंध इनमें से किससे है? तो नौ का आंसर क्या हो जाएगा? बुद्ध के प्रथम उपदेश से है। इससे आसान क्वेश्चन और क्या चाहिए। निम्नलिखित में से किसने पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा है? तो दस का आंसर क्या हो जाएगा? मेगास्थनीज ने कहा है इंडिका में। डैश ने नालंदा महाविहार की स्थापना की थी, तो ग्यारह का आंसर क्या हो जाएगा? कुमार गुप्त ने स्थापना किया था नालंदा महाविहार की। शेर शाह के मकबरे का वास्तुकार कौन था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और बारह का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मीर मोहम्मद अली वाल खां। ओके, मीर मोहम्मद अली बाल खां। शेरशाह का मकबरा सासाराम में स्थित है और इसका जो वास्तुकार था मीर मोहम्मद अली वाल खां। मकबरे का निर्माण शेरशाह ने शुरुआत करवाया, जबकि उसके बेटा जो था इस्लाम शाह, उसने इसको पूरा करवाया था। अली गौहर ने सत्रह सौ साठ में बिहार के किस नगर पर घेरा डाला था? तो तेरह का आंसर क्या हो जाएगा? तेरह का आंसर हो जाएगा पटना। सत्रह सौ साठ में तात्कालिक मुगल शाहजादा अली गौहर शाह आलम द्वितीय ने बिहार मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना के लिए पटना पर घेरा डाला। कैप्टन नॉक्स के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने अली गौहर को भागने पर मजबूर कर दिया था और इस अभियान में अली गौहर को इलाहाबाद और अवध के प्रांतपतियों ने भी समर्थन दिया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार के सर्वप्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन थे? अब सभी को पता ही है, एक ही है। तो चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? बाबू कुंवर सिंह जी हैं। चंपारण महात्मा गांधी ने प्रथम स्कूल किस स्थान पर स्थापित किया था? तो पंद्रह का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बरहरवा लखन सेन में स्थापित किया था। अगले पर चलें। निम्नलिखित में किस राष्ट्रव्यापी आंदोलन के समय बिहार विद्यापीठ की स्थापना की गई थी? तो सोलह का आंसर हो जाएगा डी, असहयोग आंदोलन के समय में। और आज इकोनॉमिक्स में, कल इकोनॉमिक्स में हमने क्या पढ़ा है? गरीबी चैप्टर को कंप्लीट किया है, जिसमें गरीबी से संबंधित जितनी समितियां बनी हैं भारत में और कौन-कौन से तरीके से गरीबियों को निपटाया जाता है, मतलब ख़त्म किया जाता है, निपटाना क्या है ना, ये सब कुछ हमने पढ़ा है। सापेक्ष गरीबी, निरपेक्ष गरीबी, तो उसको जाके आप लोग देखना, वो आपके प्री और मेंस दोनों में काम आएगा। आप जो मुझे मैसेज करते हो ना बार बार जी एस वन की तैयारी कैसे करें, जी एस टू की तैयारी कैसे करें, तो तैयारी शुरू करने की आप कोशिश तो कीजिए एक बार, है ना। पहली बात तो ये है कि तैयारी करने के लायक बनना पड़ता है बंधुओं, ये आपको समझना पड़ेगा। मैं कोई किसी को बुरा लगाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं कट टू कट हमेशा पॉइंट टू पॉइंट बोलता हूँ, बिल्कुल सटीक सही बोलता हूँ, समझ रहे हो ना। सबसे पहले आपको एक एस्पिरेंट बनना पड़ेगा ढंग का, आपको सिलेबस पढ़ना पड़ेगा कंप्लीट रूप से। लूसेंट पढ़ के कोई BPSC का प्री पास कर सकता है, मेंस नहीं पास कर सकता है। आप लेक्चर्स को अटेम्प्ट कीजिए, मेरे मत कीजिए, मुझे अगर पसंद नहीं करते हो मेरे लेक्चर्स को तो कहीं भी और करो, लेकिन लेक्चर्स अटेम्प्ट करो, सिलेबस को कंप्लीट पढ़िए, उसके बाद पेपर लगाने बैठना जी एस वन या जी एस टू का। पेपर कैसे नहीं होगा यार, जी एस वन तो इतना ईजी है कि क्या बोलूँ, जी एस टू में दो चार पाँच अलग अलग क्वेश्चंस आते हैं। तो पहले सिलेबस को कंप्लीट कीजिए, उसके बाद क्वेश्चन लगाने बैठिए, है ना। कंप्लीट स्टडी जो लोग करते हैं ना, सिलेक्शन उन्हीं का केवल और केवल होता है। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना। आप आप जो चाहोगे लूसेंट से चार लाइन पढ़ लिया, चार लाइन यूट्यूब से पढ़ लिया, चार लाइन ऑनलाइन पढ़ लिया और आपका सिलेक्शन हो जाए तो प्री हो जाएगा। मैं लिख देता हूँ, BPSC का प्री इतना आसान है कि प्री हो जाएगा आपको, उसमें तो पेपर टू भी नहीं होता सी सेट का। लेकिन आप मेंस में अटक जाओगे क्योंकि मेंस का कट ऑफ बहुत ही हाई जा रहा है, हर कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ। किसी में ये इसकी नहीं कहना कि नहीं जनरल के लिए टफ है, सबके लिए टफ है भाई। S C girl, S T girl, इनके लिए बहुत टफ है, कोई आसान नहीं है BPSC का मेंस। तो इसलिए थोड़ा सा ढंग से तैयारी कीजिए, अपना नोट्स बनाइए ताकि आपको भटकना ना पड़े, कोई एक सोर्स को डिसाइड कीजिए। ओके, बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे हैं आजकल, इसलिए मैं थोड़ा सा समय लेके आपको बता रहा हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं, नहीं तो समय आपका ख़राब होगा। तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? सोलह पहले पढ़ तो लें। निम्नलिखित किस राष्ट्रव्यापी आंदोलन के समय बिहार विद्यापीठ की स्थापना की गई थी? असहयोग आंदोलन के दौरान की गई थी। छः फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय और बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन किया था महात्मा गांधी जी ने। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेपी किस जेल से फरार हो गए थे? सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा? हजारीबाग जेल से फरार हो गए थे जेपी। और इनके साथ फरार होने वाले मेरे गांव के भी एक स्वतंत्रता सेनानी थे, आप लोगों को मैं बता दूं, आज तक नहीं बताया था ना, चलो बताता हूँ इनके साथ कौन कौन फरार हुए थे। रामानंद मिश्र, योगेंद्र शुक्ल, सूरज नारायण सिंह, गुलाब चंद्र सोनार, शालीग्राम सिंह, ये सभी जेल से भाग गए थे। अब इनमें से कौन है मेरे गांव के, ये मैं नहीं बताऊंगा। औपनिवेशिक शासनकाल में भारतीय महिलाओं की दयनीय स्थिति पर पंडिता रमाबाई ने निम्नलिखित में से किस पुस्तक की रचना की थी? अठारह के आंसर क्या हो जाएगा? A high caste Hindu women, इसकी रचना किसने की है? पंडिता रमाबाई ने। भारतीय महिलाओं के दयनीय स्थिति पर इन्होंने किताब लिखा था पंडिता रमाबाई ने। ओके, अठारह कर लिया हमने, अगले पर चलें। और मदर इंडिया किसकी पुस्तक है? यहाँ पर बुक का नाम तो बता दूं, ये है कैथरीन मेयो का, जिसने उन्नीस सौ सत्ताईस में इस बुक को लिखा, Catherine Mayo. Okay, Indian women from Purdah to modernity, ये किसकी बुक है? ये बुक है बी आर नंदा की। ओके, और वुमेन इन बुद्धिस्ट लिटरेचर ये बुक है बीसी लॉ की, बीसी लॉ। फारस के शासक नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण कर निम्नलिखित में किस वर्ष करनाल के युद्ध में मुगल सेना को पराजित किया था? उन्नीस के आंसर क्या हो जाएगा? सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। ओके, और इसने जब आक्रमण किया उस समय मुगल शासक कौन था? तो मोहम्मद शाह रंगीला था उस समय मुगल शासक। ब्रिटिश भारत में लॉर्ड वेलेजली के सहायक संधि के तहत सर्वप्रथम किस देशी राज्य ने समझौते किए थे? तो बीस के आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले हैदराबाद ने किया था, फिर मैसूर आ जाएगा, फिर तंजौर, फिर अवध, फिर पेशवा, फिर बरार, फिर ग्वालियर। अगला है पुर्तगालियों ने भारत में अपनी पहली व्यापारिक कोठी स्थापित की थी। इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा? कोचीन में। ओके, अगला है कौन सा युग्म सही सुमेलित है? दिल्ली दरबार का आयोजन लॉर्ड लिटन, इंडियन रेलवे की शुरुआत लॉर्ड चेम्सफोर्ड, सती प्रथा का उन्मूलन नॉर्थ बुक, भारत की द्वितीय जनगणना लॉर्ड रिपन। तो बाईस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए, दिल्ली दरबार का आयोजन लॉर्ड लिटन, ये बिल्कुल सही है। अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में जब पूरे भारत में भयानक अकाल पड़ा हुआ था तब लॉर्ड लिटन ने भारत में दिल्ली दरबार का आयोजन किया था। ओके, समझ में आ गई बात। अगले पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस नेता ने असहयोग आंदोलन के दौरान सिविल सेवा की नौकरी छोड़ दी थी? तो तेईस का आंसर क्या हो जाएगा? सुभाष बाबू थे जिन्होंने छोड़ दिया था ये। निम्न में से किस रियासत को सैनिक कार्रवाई के सहयोग से भारत में शामिल किया गया था? तो चौबीस का आंसर क्या हो जाएगा? हैदराबाद को शामिल किया गया था। ऑपरेशन पोलो याद होगा सभी लोगों को। सरदार पटेल पहले इन्होंने समझाया बुझाया, नहीं माने तो ऑपरेशन पोलो हुआ, फिर मिला लिया, फिर सरदार पटेल वहाँ से पर प्लेन से गए, हैदराबाद एयरपोर्ट पर उतरे और वहाँ का निजाम जो था वो हाथ जोड़ के बाहर खड़ा था, समझ रहे हो ना। निम्नलिखित घटनाओं से कालक्रम सुमेलित विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, कालक्रम के अनुसार से सुमेलित विकल्प जो है उनका चयन करना है हमें, आप लोगों को रोक कर करना है। मैं तो डायरेक्ट आंसर पर जाऊंगा क्योंकि मेरे पास आंसर रखा हुआ है, है ना। पच्चीस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए, क्रिप्स मिशन, फिर वेवेल योजना, फिर कैबिनेट मिशन, फिर एटली की योजना आ जाएगी, है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बयालीस है, वेवेल योजना पैंतालीस है, कैबिनेट मिशन छियालीस है और एटली का घोषणा सैंतालीस है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। साम्राज्यवाद एवं सैन्यवाद पूंजीवाद की जुड़वा संतानें हैं, यह कथन निम्न से किस नेता का है? तो छब्बीस का आंसर क्या हो जाएगा? लाला लाजपत राय जी का ये कथन है। शेरे पंजाब कहा जाता है इनको। ओके, उन्नीसवीं सदी में हुए पबना विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? तो सत्ताईस का आंसर क्या हो जाएगा? बंगाल राज्य से है। भारत में प्रेस को नियंत्रित करने हेतु देसी भाषा समाचार पत्र अधिनियम वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किस वर्ष पारित किया गया? अभी अभी उस गवर्नर का नाम आया था, गवर्नर जनरल वाइसराय का लिट्टन, और ये कब था? तो ये था अठारह सौ सतहत्तर के आसपास। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ अठहत्तर। गांधी इरविन समझौते में से किस मुद्दे पर सहमति नहीं बनी थी? तो उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? डी, पुलिस द्वारा जनता पर ज्यादतियों की जांच कराई जाए, इस पर सहमति नहीं बन पाई थी।
जलियांवाला बाग नरसंहार एक ऐसा निर्णायक मोड़ था जब भारतीय ब्रिटिश शासन से अलग हो गए। यह कथन किस इतिहासकार का है? तीस का आंसर हो जाएगा ए पी जे टेलर ने यह चीज़ बोला था कि जलियांवाला बाग नरसंहार से पहले भारतीय लोग अंग्रेजों से नफरत नहीं करते थे उतना, है ना, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, अंग्रेजी शासन से भारत के लोग कट गए बिल्कुल ही जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद, है ना, यही इन्होंने कहा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने आज़ादी से पूर्व प्रथम स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय लिया था। कब लिया था? तो 26 जनवरी 1930 ईस्वी को रावी नदी के तट पर पंडित नेहरू ने झंडा फहराया था और पूर्ण स्वराज की उस दिन घोषणा हो गई थी। अगले क्वेश्चन में चलें। दक्षिण अफ्रीका महात्मा गांधी का समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन था किस तरह का? दैनिक, साप्ताहिक, पाक्षिक, मासिक। बड़ा ही खराब क्वेश्चन है, इस तरह क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए। साप्ताहिक, ओके, साप्ताहिक प्रकाशित होता था इंडियन ओपिनियन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल होने के कारण मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर पर मुकदमा कहाँ पर चलाया गया था? इसका आंसर हो जाएगा दिल्ली में। दिल्ली लाल किला है ना, वहाँ पर कभी आप घूमने जाओ, अगर आप दिल्ली में रह रहे हो तो वहाँ पर अठारह सौ सत्तावन म्यूजियम है, बेहतरीन म्यूजियम है। मतलब मैं गया था, मैंने देखा उसको, बहुत ही बेहतरीन है, आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, इतना बढ़िया वहाँ पर म्यूजियम उन्होंने रखा है। अगला, ब्रिटिश भारत में किस आयोग ने प्रत्येक प्रांत में अकाल आयोग स्थापित करने की सिफारिश की थी? तो स्ट्रेची आयोग ने बोला था कि प्रत्येक प्रांत में एक अकाल आयोग बनना चाहिए। ओके, स्ट्रेची आयोग कब आया था? वही लिट्टन के समय में ही, अभी अभी जो बताया मैंने अठारह सौ सत्तर से अस्सी के आसपास, अभी मैंने बताया ना कि दिल्ली दरबार का आयोजन किया था। पहली बात तो दिल्ली दरबार लोगों को नहीं पता होता है, है ना। जो बाहर से, ब्रिटेन से क्या होता था, राजा महाराजा रानी महारानी आते थे, उनके लिए भारत में दरबार सजाया जाता था बिल्कुल अच्छे से, समझ रहे हो ना, उसी को दिल्ली दरबार कहा जाता। दो तीन बार आपने सुना होगा, दूसरी दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था, तीसरे दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था, तो यही सब था। ओके, तो जब अकाल पड़ा हुआ था ना, तो उसी समय में क्या हुआ था कि वो बड़ा भोज आयोजित कर रहा था और स्ट्रेची आयोग अकाल के लिए उसी के समय में बनाया गया था, स्ट्रेची आयोग। शक्तियों का पृथक्करण संबंधित है किससे? तो पैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? कर्णवालिस संहिता से संबंधित है। कर्णवालिस संहिता किसके लिए है? सिविल सर्विसेज जो आप देखते हो, आईएएस, आईपीएस, ये सब उसी का बनाया हुआ है, कर्णवालिस का। गुलाम भारत का, आज़ाद भारत का आईएएस आईपीएस किसने बनाया है? सरदार पटेल साहब। ओके, 26 नवंबर भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसकी शुरुआत कब से हुई है? 36 का आंसर क्या हो जाएगा? 2015 शुरुआत हुई है। एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? क्रिप्स मिशन के द्वारा। मार्च 1942, रटा होना चाहिए ये सब चीज़ें। ओके, कभी किसी प्रशासक की जीवनी अगर पढ़नी हो ना, मन से प्रशासक कैसा होना चाहिए, किस तरह का आदमी का लीडर का व्यक्तित्व कैसा होता है, तो सरदार पटेल जी की जीवनी जरूर पढ़िए।
ये एक ही चीज़ मानते थे, पता है क्या? ये मानते थे साम दाम दंड भेद, किसी भी तरीके से शासन करना आना चाहिए, समझ रहे हो ना? एक सख्त लीडर की छवि थी इनकी। ओके, तो ज़रूर पढ़ना अगर मौका मिले तो आपको। सिलेबस के किताबों से मौका ही नहीं मिलता, यही मूल रूप से सबके साथ होता है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायत चुनाव करवाया गया? तो अड़तीस का आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश में। ओके, किस राज्य में तिहत्तरवां संविधान संशोधन है बंधुओं? और वो अठारह सौ उन्नीस सौ संतावन अट्ठावन वाला अलग है, नागौर वाला राजस्थान वो अलग है। किस राज्य में नगरपालिका के सीमा क्षेत्र को अधिसूचित करने के लिए कौन सक्षम है? जो नगरपालिका होती है ना, इसकी सीमा क्षेत्र को कौन अधिसूचित करता है राज्य में? तो उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा? उनचालीस का आंसर हो जाएगा बी, संबंधित राज्य का जो राज्यपाल होता है वही करता है, आर्टिकल 243 के तहत। भारत में राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो चालीस का आंसर क्या हो जाएगा? भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। किसी संविधान, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु को इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह किया गया था? ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, बार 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 हम लोग करते हैं। इकसठवां संविधान संशोधन 1989, और राजीव गांधी जी जो थे वो उस समय 1989 लिखूंगा मैं, 1889 लिख रहा हूँ, है ना। नाइनटीन राजीव गांधी जी थे वो नए नए प्रधानमंत्री बने थे। उन्होंने क्या बोला कि हम तो युवाओं को सशक्त करके रहेंगे। अठारह अठारह साल के लड़के लड़कियों को उन्होंने चुनाव करने, चुनाव मतदान करने का अधिकार दिया था। आपसे बीपीएससी में या यूपीएससी में पता है क्या क्वेश्चन पूछेगा? क्या मतदान की आयु को, मतदान की आयु को 16 वर्ष कर दिया जाना चाहिए? अपना विचार दें, पक्ष विपक्ष दोनों लिखें, आपके हिसाब से बताओ आप। किसने कहा कि राष्ट्रपति का राजकीय आपात अधिकार संविधान के साथ धोखा है? राजकीय आपात अधिकार जो राष्ट्रपति आपातकाल लगा सकती हैं, किसने कहा था? तो बयालीस का आंसर क्या हो जाएगा? बयालीस का हो जाएगा के एम नाम्बियार ने ये चीज़ कहा था। संविधान सभा में जब भाषण पर भाषण चल रहे थे उस समय इन्होंने कहा था, के एम नाम्बियार। संविधान सभा का भाषण आप लोगों ने पढ़े हैं कि नहीं एनसीईआरटी में? उसका आप लोग आधार बना के बहुत सारे कुछ लिख सकते हो आंसर में। निजता का अधिकार को जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत रखा गया। यह संविधान किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो आर्टिकल इक्कीस में है निजता का अधिकार। तैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। संवैधानिक वरीयता सूची में छठे स्थान पर कौन है? तो चौवालीस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर दिया हुआ ई, यानी कि सी प्लस डी दोनों आंसर दिया। भारत के मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा का अध्यक्ष जो हैं ये छठे स्थान पर एक साथ दिया हुआ है। पहले पर राष्ट्रपति हैं, दूसरे पर उपराष्ट्रपति, तीसरे पर प्रधानमंत्री, चौथे पर राज्यों के राज्यपाल, पांचवें पर पूर्व राष्ट्रपति हैं और उप प्रधानमंत्री हैं, छठे पर भारत के मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष आते हैं। ओके, ये हायरार्की बनाया हुआ है पूरा का पूरा भारत का। तो सी और डी जो होते हैं ये दोनों ही आते हैं छठे पोजीशन पर। स्थानीय सुशासन की सर्वोत्तम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह एक प्रयोगवाद है। किस चीज़ का प्रयोगवाद है स्थानीय सुशासन? पंचायत वगैरह। तो पैंतालीस का आंसर हो जाएगा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का प्रयोग है।
केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किस समिति की अनुशंसा पर किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा संथानम समिति की अनुशंसा के आधार पर किया गया था, सीबीसी। अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान है किसमें? तो 47 का आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद दो में है अंतर्राज्यीय परिषद। निम्न कौन सी नदी सर्वाधिक देशों से गुजरती है? तो अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा? डेन्यूब नदी है जो सबसे ज़्यादा देशों से गुजरती है। आपको पता होना चाहिए नौ देशों से गुजरती है। यूरोप की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। और आपको पता है नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। और आपको ये भी पता होना चाहिए डेन्यूब नदी के किनारे ही बहुत सारे देशों के राजधानियाँ आती हैं। कौन कौन से देश से गुजरती हैं भाई ये? Germany, Austria, Romania, Bulgaria, Slovakia, Hungary, Ukraine, Croatia और सर्बिया। सबके नाम मैंने बता दिए। गाल गालापोगास पागोस द्वीप किस महादेश के अंतर्गत आता है? गालापागोस द्वीप। तो 49 का आंसर क्या हो जाएगा? ये दक्षिणी अमेरिका के महाद्वीप के अंतर्गत आता है। ओके, प्रशांत महासागर में स्थित गालापागोस द्वीप इक्वाडोर के अधिकार क्षेत्र में आता है। इक्वाडोर कहाँ पर है? इक्वेटर पर है। और कहाँ पर है? तो दक्षिणी अमेरिका का उत्तरी वाला भाग का देश है ये। ओके, अगले पर चलते हैं। विश्व की सबसे गहरी झील किस देश में स्थित है? तो फिफ्टी का आंसर क्या हो जाएगा? बी, रूस में। बैकाल झील जो है ना वो सबसे गहरी झील है विश्व की। यह एक मीठे पानी का झील है। अब भारत की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो चिल्का झील ही है। सिरोको, सिरोको, वोरा और विलजर्ड और देश है और स्थानीय वायु है, आपको मैच करना कौन सा सुमेलित नहीं है। इक्यावन का आंसर क्या हो जाएगा? केवल वन सुमेलित है। सिरोको सहारा रेगिस्तान से भूमध्य सागर के बीच प्रवाहित होने वाली गर्म शुष्क रेतीली हवा है, बाकी सभी सही सुमेलित हैं। यानी कि वोरा इटली में चलती है, बिलजर्ड ब्लिजर्ड ये कनाडा में चलती है, और सिरोको कहाँ चलती है? तो सहारा में, अभी बताया मैंने। अब सीनिया के पठार का विस्तार किस देश में नहीं है? तो 52 का आंसर क्या हो जाएगा? केन्या में नहीं है। बाकी सोमालिया, इथियोपिया, जिबूती इन सब में है। हॉर्न ऑफ अफ्रीकी कंट्री हैं ये सब, इन सब पर है। पत्तन दिए हुए हैं और इधर देश दिया हुआ है, आप इसको मैच करना है। कोलंबो तो श्रीलंका चले जाओ, काहिरा मिस्र में है, ओके, लिस्बन तो लिस्बन पुर्तगाल में है, कोपेनहेगन कहाँ है? तो डेनमार्क में है। सबका पता चल गया। तो ए का तीन होगा, बी का वन होगा, ए का तीन बी का वन किसमें दिख रहा है? यही ऑप्शन में दिख रहा है, तिरपन का ए आंसर होना चाहिए। अगला है संघ शासित क्षेत्र पुदुचेरी का अवस्थिति निम्नलिखित किन राज्यों के बीच में स्थित है? तो बताओ, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश के बीच में है, तीनों राज्य में है। चौवन का आंसर सी हो जाएगा। तमिलनाडु में जो है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम लोग पुदुचेरी और कराईकल। यनम नामक जगह है आंध्र प्रदेश में, बहुत ही खूबसूरत, और माहे जो है ये केरल में है। धौली गंगा और विष्णु गंगा नदियाँ किसके या किन के निकट मिल जाती हैं? पचपन का आंसर क्या हो जाएगा? विष्णु प्रयाग में मिलती हैं धौली गंगा और विष्णु गंगा। ओके, और देवप्रयाग में कौन से मिलती हैं? तो भागीरथी और अलकनंदा, जहाँ से गंगा जी निकलती हैं। और रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी, और नंद प्रयाग में अलकनंदा और नंद प्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी दिया हुआ है यहाँ पर। ओके, तो नंद प्रयाग में कौन सा हो जाएगा? अलकनंदा और नंदाकिनी, और रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी नदी हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। भीमा नदी निम्न में से किस नदी की सहायक नदी है? छप्पन का आंसर हो जाएगा बी, कृष्णा नदी की सहायक नदी है। अगला है, विद्युत चुंबकीय तरंग विकिरण के अतिरिक्त सूर्य से प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन के आवेशित कण विसर्जित होते हैं। सूर्य के प्रकाश से निकलने वाली अदृश्य किरणें पराबैंगनी और अवरक्त किरणें हैं। सौर कलंक सूर्य के 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांशों के मध्य उत्पन्न होते हैं। तो संतावन का आंसर क्या हो जाएगा? कौन से गलत हैं इसमें? इसमें गलत दिया है केवल तीन, बाकी एक, बाकी सारे ऑप्शन इसके सही हैं। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा कि सी गलत है। और कहाँ पर यह सूर्य कलंक निकलता है? तो पाँच डिग्री से चालीस डिग्री के बीच अक्षांश पर निकलता है। ये सब नहीं याद रखना, इतना टफ क्वेश्चन नहीं पूछता है बीपीएससी। भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? दैनिक तापांतर क्या होता है? वहाँ एक दिन के तापमान में सबसे ज़्यादा अंतर होना चाहिए। तो अंठावन के आंसर क्या हो जाएगा? डी, राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में सबसे ज़्यादा तापांतर होता है। दिन में वहाँ पर अड़तालीस डिग्री तक का टेम्परेचर जाता है और रात में वहाँ पर बीस डिग्री तक का टेम्परेचर जाता है। क्यों? रेत जितनी जल्दी गर्म होता है उतनी जल्दी ठंडी भी होती है। अमल तलाश, केंदु और पलाश किस प्रकार के वन में पाए जाने वाले प्रमुख वृक्ष हैं? तो फिफ्टी नाइन का आंसर हो जाएगा शुष्क पर्णपाती वृक्ष हैं ये सब। दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार देश का न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो अलीराजपुर है मध्य प्रदेश का, जो न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है। अब बिहार देश का न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य है। मिजोरम का सेरछिप जिले का साक्षरता 98.76 परसेंट है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में शीर्ष अनुसूचित जनजाति वाला राज्य कौन सा है? एसटी जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा एमपी में है। कृषि जलवायु क्षेत्र के अनुसार जोन एक में बिहार के कितने जिलों को रखा गया है? तो बासठ के आंसर क्या हो जाएगा? सी, तेरह जिलों को रखा गया है। ओके, जोन एक है उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, जोन दो में उत्तर पूर्वी क्षेत्र आता है, जोन तीन में दक्षिणी क्षेत्र आते हैं। तेरह जिले हैं उत्तर पश्चिमी क्षेत्र यानी कि जोन वन में, जोन दो में है यानी कि उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में आठ जिले हैं और जोन तीन में यानी कि दक्षिणी क्षेत्रों में सत्रह जिले आते हैं। ओके, स्पष्ट हो गया। आगे चलें। मखाना शोधन संस्थान कहाँ पर है? शोध संस्थान कहाँ पर है? मखाना रिसर्च सेंटर तो दरभंगा में है। देश के चार महानगरों को जोड़ने वाला स्वर्णिम चतुर्भुज बिहार के किस जिले से होकर नहीं गुजरता है? चौंसठ के आंसर क्या हो जाएगा? इसमें से नवादा से होकर स्वर्णिम चतुर्भुज नहीं गुजरता है, बाकी वो सब राज्यों से होकर गुजरता है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। एशिया का सबसे पुराना रेलवे वर्कशॉप कहाँ पर अवस्थित है? पैंसठ के आंसर क्या हो जाएगा? जमालपुर। बिहार में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो छियासठ के आंसर क्या हो जाएगा? कैमूर। बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन मिल रहे हैं आज तो आप लोगों का, मतलब फ्री ऑफर मिल गया। वन रिपोर्ट इक्कीस के अनुसार वर्तमान बिहार में वन क्षेत्र कुल कितने प्रतिशत पर है? तो सड़सठ का आंसर क्या हो जाएगा? Seven point eight four percent पर है। वन रिपोर्ट इक्कीस के अनुसार बिहार वन क्षेत्र कुल seven point eight four percent पर है, जो कि पिछले रिपोर्ट में सेवन पॉइंट सेवन सिक्स था। समझ में आ गई बात। और सात हज़ार तीन सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र बिहार में है।
भारत में कितना है? चौबीस दशमलव छः दो। वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के बिहार बजट का आकार या कुल व्यय बजट कितना है? तो अड़सठ का आंसर क्या हो जाएगा? अड़सठ का आंसर हो जाएगा बी, तेईस, दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे दशमलव एक नौ करोड़ रुपए के बिहार बजट का आकार या कुल व्यय बजट है। समझ में आ गई बात, बी आंसर दिया हुआ है। सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले बिहार के जिलों का सही क्रम कौन कौन सा है? सबसे पहले आ जाएगा कैमूर, उसके बाद से आ जाएगा जमुई, उसके बाद से पश्चिमी चंपारण, फिर गया आ जाएगा। इक्कीस बाईस के हिसाब से इसमें दिया हुआ है, इसका आंसर दिया हुआ है सी। कैमूर में एक दशमलव एक तीन लाख हेक्टेयर, जमुई में जीरो दशमलव नौ तीन लाख हेक्टेयर, पश्चिमी चंपारण में जीरो दशमलव नौ लाख हेक्टेयर और गया में जीरो दशमलव सात आठ लाख हेक्टेयर है जमीन वन क्षेत्र। बिहार में प्रति व्यक्ति बिजली खपत दो हज़ार इक्कीस में कितनी थी? सत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? बी, तीन सौ पचास किलोवाट प्रति घंटा। ये रहा मेरा ऑटोग्राफ। केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस तेईस में सर्वाधिक खर्च किस मद में अनुमानित है? तो इकहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? ब्याज भुगतान में अनुमानित है। ब्याज भुगतान में बीस परसेंट व्यय किया जाएगा केंद्रीय बजट का, और करों व शुल्कों में राज्यों के हिस्सा पर सत्रह परसेंट का व्यय किया जाता है। केंद्रीय क्षेत्र की स्कीम पर पंद्रह परसेंट पैसा व्यय किया जाता है केंद्र सरकार के द्वारा। ओके, रक्षा पर मात्र आठ परसेंट है और शिक्षा पर तो बहुत ही कम है, लिखा भी नहीं इतना कम है। भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो बहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? 1969 में किया गया था। ओके, वैसे अगर सही सटीक आंसर पूछो तो इसका उन्नीस सौ उनचास होना चाहिए, क्योंकि आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में ही हुआ था। तो इसका आंसर डी ही मानना, 69 को मत मानना। जब उन्नीस सौ उनचास है आंसर में तो उन्नीस सौ उनचास मानेंगे। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हमारे देश में सबसे पहले हुआ था आज़ादी के बाद, वो है 1949 ईस्वी में, इसको ज़रूर याद रखना। और 1969 में 14 बड़े बैंकों का विलय जरूर हुआ था, राष्ट्रीयकरण जरूर हुआ था, लेकिन वो गलत होगा यहाँ पर, है ना। जब उनचास है तो उनचास मानेंगे। विश्व में स्टार्टअप इकोसिस्टम में भारत किस स्थान पर है? तिहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? भारत तीसरे स्थान पर है स्टार्टअप इकोसिस्टम। अमेरिका और चीन के बाद दुनिया में स्टार्टअप के मामले में हम आते हैं, समझने की बात है ये। यूनिकॉर्न की संख्या में हमारे देश में बढ़ गई। यूनिकॉर्न क्या होता है? एक सींग वाला घोड़ा क्या? नहीं, यूनिकॉर्न कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ, जिनका हंड्रेड बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का कारोबार हो गया है। निम्नलिखित कौन सा मिलान सही नहीं है? चौहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गांधीवादी योजना 1942, ये सही नहीं है। ये 1900 कब आई थी मैं बता देता हूँ, यहाँ पर दिया हुआ होगा। गांधीवादी योजना भी 1944 में ही आई थी। कब आई थी? 1944 में आई थी। ओके, आगे चलते, बाकी सारा सही था इसमें। निम्न से कौन सी, कौन नई आर्थिक नीति का अंग नहीं है? पचहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? कौन नहीं है? अनिवार्य लाइसेंसिंग ये कहाँ है? बाकी एलपीजी तो है ही। रोजगार मापन के लिए मानक व्यक्ति वर्ष को किस पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया था? छिहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? डी, छठी पंचवर्षीय योजना जो है उसमें अपनाया गया था।
आगे बढ़ें, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था छठी पंचवर्षीय योजना में। पुस्तक प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया के लेखक कौन है? तो सतहत्तर के आंसर हो जाएगा एम विश्वेश्वरैया जी हैं। एम विश्वेश्वरैया उन्नीस सौ चौंतीस में इन्होंने लिखा था प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। निम्नलिखित कौन सी संस्था गैर सांविधिक नहीं है? अठहत्तर का क्या आंसर हो जाएगा? वित्त आयोग है, जिसका आर्टिकल क्या है? आर्टिकल 280 है वित्त आयोग का आर्टिकल। हरित क्रांति में से निम्न में से कौन संबंधित हैं? William Gaur, M S Swaminathan, Norman Borlaug, Verghese Kurien. 79 का आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन, इसका बिल्कुल सही है। ओके, हरित क्रांति शब्द का सबसे पहले उपयोग किया था डॉक्टर विलियम गौर ने ही। अब बाकी नॉर वर्गी इनको तो एम एस स्वामीनाथन को और नॉर्मन बोरलॉग को तो जानते ही हो। वर्गीज कुरियन कौन है? तो मिल्क मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है ना इनको। ओके, आगे बढ़ें। बेसल मानक का संबंध किससे है? तो बेसल मानक बैंकिंग क्षेत्र के लिए बनाया गया। बेसल तीन चल रहा है अभी। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक शहरों के लिए देश के कितने शहरों कस्बों से आंकड़े एकत्र किए गए हैं? तो इक्यासी के आंसर क्या हो जाएगा? देश के 310 शहरों और कस्बों से इकट्ठे किए गए हैं उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के लिए आंकड़े। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाते हैं। बिरासी भारत बीस सूत्री कार्यक्रम को किस वर्ष शुरू किया गया था? 82 का आंसर क्या हो जाएगा? 1975 में। अगला है राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 2021 का थीम क्या है? इसका थीम है feeling smart right from start. Okay, theme गजब के रखे जाते हैं अपने देश में। निम्न से भारत के किस राष्ट्रीय राजमार्ग के भाग को आपातकालीन हवाई पट्टी के रूप में विकसित किया जा रहा है? मतलब वहाँ पर मान लो युद्ध उद्ध हो गया, हमारे एयरपोर्ट पर उन्होंने बहुत सारे बम गिरा दिए, तो हमारे एन एच बी प्लेन को टेक ऑफ और लैंड कराने के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो कौन सा ऐसा एन एच है? एन एच नौ सौ पच्चीस ए। पाकिस्तान सीमा के नज़दीक बनाया है बिल्कुल हमने, बिल्कुल सही जगह पर बनाया, परफेक्ट प्लेस। हाल ही में संपन्न टोक्यो ओलंपिक के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? पचासी के आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी। इस ओलंपिक में भारत ने तीन कांस्य पदक जीता, ये सही नहीं है। इसमें दिया हुआ है कि चार कांस्य पदक जीता था भारत ने, दो रजत जीता था और गोल्ड तो आपको पता ही है, एक गोल्ड भी जीता था हमने। ओके, भारत के किस उच्च न्यायालय का नाम जुलाई दो हज़ार इक्कीस में परिवर्तित कर नाम आ, कर ना, नया नाम रखा गया? तो छियासी के आंसर क्या हो जाएगा? जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय का नाम बदला गया है। ओके, अगले पर चलते हैं। केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय होम्योपैथ आयोग का गठन किया गया। आयोग का पहला चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो 87 का आंसर क्या हो जाएगा? डॉक्टर अनिल खुराना को होम्योपैथ आयोग का नया चेयरमैन बनाया गया है। पहला पहला ही चेयरमैन है ये, जरूर ध्यान में रखना इसको। अगला, बिहार के वाल्मीकि नगर इको टूरिज्म का नया नारा क्या है? तो अठासी का आंसर क्या हो जाएगा? चार्मिंग चंपारण इसका नया नारा है। आज कुछ ज़्यादा ही स्लो स्लो हो गया। हाल ही में भारत के किस राज्य के विधानमंडल ने धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार संरक्षण विधेयक दो हज़ार इक्कीस को पारित किया है? एटी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटक राज्य ने इसको पारित किया है। सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए भारत सरकार ने किसके साथ एक ऋण समझौता किया है? तो नब्बे के आंसर क्या हो जाएगा? जर्मनी विकास बैंक के साथ एक ऋण समझौता किया है। किसने? सूरत मेट्रो रेल परियोजना ने।
पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो एक सौ एकवें पोजीशन पर हैं हम लोग, इसको जरूर ध्यान रखना। 116 देशों में मात्र नीचे से टॉप कर रहे हैं हम इन सब रैंकिंगों में। वृद्धि विकास जिसने पढ़ा होगा उसको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। अब से भारत में प्रौढ़ शिक्षा क्या कहलाएगी? आ, तो 92 का आंसर क्या हो जाएगा? सभी के लिए शिक्षा कहलाएगी। द प्रॉमिस पुस्तक के लेखक कौन है? तो 93 का आंसर हो जाएगा डेमन गलगुट हैं इसके लेखक। ओके, और यह उपन्यास दो हज़ार इक्कीस में प्रकाशित हुआ था, बस और कुछ नहीं इसमें। नेम से कहाँ भारत कोरिया मैत्री पार्क का निर्माण किया जा रहा है? तो 94 का आंसर हो जाएगा सी, दिल्ली कैंट में इसका निर्माण करवाया जा रहा है, भारत और कोरिया मैत्री पार्क। 9 मार्च दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री ने फेनी नदी और भारत और बांग्लादेश के मध्य मैत्री सेतु का शुभारंभ किया। यह सेतु किन दो स्थानों को जोड़ेगा? पंचानवे का क्या आंसर हो जाएगा? सबरूम से रामगढ़ को जोड़ेगा ये। ओके, और भारत और बांग्लादेश के बीच में मैत्री सेतु बनाया गया है। यह निर्माण फेमी, फेनी नदी पर किया गया है। एक दशमलव नौ किलोमीटर लंबा है ये। भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लेने, लाने हेतु कौन सा ऑपरेशन चलाया था? इसका नाम था ऑपरेशन गंगा। नेशनल लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार इक्कीस में बिहार का स्थान कौन सा है? लॉजिस्टिक प्रदर्शन, लॉजिस्टिक का मतलब क्या होता है भाई? परिवहन, इधर से उधर सामान ले जाना ले आना, इन सब की बातें कर रहे हैं। इनमें सबसे अच्छा कौन सा है ये पूछा है आपसे। बिहार का स्थान कौन सा है ये पूछा है आपसे। 97 का आंसर क्या हो जाएगा? बिहार का स्थान है उन्नीसवां। सबसे अच्छा है इसमें गुजरात, उद्योग मंत्रालय इसको जारी करती है। ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप के फाइनल में भारत के लक्ष्य सेन को हराकर किसने खिताब अपने नाम किया था? 98 का आंसर हो जाए विक्टर एक्सेलसेन ने अपने नाम कर लिया था, भारत के लक्ष्य सेन को हरा दिया था ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप में। भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान मिशन के लिए भारत इसरो ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो भारत ने सी एन ई एस के साथ समझौता किया है। ये फ्रांस की स्पेस एजेंसी है। समाचार की सुर्खियों में रहा गा फोन 303 क्या है? तो 100 का आंसर क्या हो जाएगा? ये एक उपग्रह है, सैटेलाइट है एक, चीन ने इसको बनाया है, बस यही है। थल सेना सैन्य अभ्यास काजिंद भारत और किस देश के बीच में होगा? तो एक भारत और कजाकिस्तान के बीच में होता है, सी आंसर हो जाएगा। भारत और कजाकिस्तान मार के आना, किर्गिस्तान मत मारना। बिहार के सभी गांवों में सोलर स्ट्रीट लाइट के लिए वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितने करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है? तो 150 करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया गया है। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफएसएसआई की रिपोर्ट के अनुसार इक्कीस बाईस में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने में बिहार बड़े राज्यों में किस स्थान पर रहा? तो 103 का आंसर क्या हो जाएगा? हम नीचे से पहले स्थान पर रहे, बिल्कुल टॉप कर रहे हैं हम इन सब मामलों में नीचे से। लेकिन मतलब बिहार में अगर रेस्टोरेंट वगैरह में खाना खा रहे हो ना, तो खाद्य सुरक्षा वहाँ पर नहीं है। आपको पता है रेस्टोरेंट वगैरह को भी एफएसआई मानक प्रदान करती है। एफएसएसएआई जो होती है ये बड़े बड़े रेस्टोरेंट को भी मानकता प्रदान करती है। खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने में बिहार बिल्कुल टॉप कर रहा है नीचे से। देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम कहाँ पर बनाया जा रहा है? 104 का आंसर क्या हो जाएगा? डी पटना में बनाया जा रहा है, बिहार। मैंने इतनी सारी आलोचना इसलिए की है ना ताकि आपको ये खाद्य रैंकिंग याद रहे, और कोई मेरा मोटिव नहीं था।
और ये म्यूजियम कहाँ पर शिल्पकला वाला, तो पटना में बनाया जा रहा है। निम्न से किस स्थान पर बिहार का दूसरा एम्स बनाया जाएगा? तो 105 का आंसर हो जाएगा दरभंगा में बनाया जाएगा, मेरे शहर में। अप्रैल 2022 में मुंबई में आयोजित चालीसवें हुनर हाट संस्करण का उद्घाटन किसने किया? इसका उद्घाटन किया था अनुराग ठाकुर ने। बिहार राज्य योजना बोर्ड का उपाध्यक्ष वर्तमान में कौन है? तो 107 का आंसर हो जाएगा श्री विजेंद्र प्रसाद यादव जी, बिहार राज्य योजना बोर्ड के अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं। विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2011 की तुलना में 2019 में गरीबी की मात्रा में कितने प्रतिशत की कमी आई है? 11 और 19 की पूछ रहा है। वर्ल्ड बैंक का डेटा है, जरूर ध्यान में रखना, नोट करके लिख लेना, आंसर राइटिंग में इसको यूज करना। तो 108 का आंसर क्या हो जाएगा? 12.3% गरीबी की कमी आई है। बिहार का कौन सा जिला क्रमशः प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पादन सर्वाधिक तथा कम है? मतलब सकल व्यक्ति प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद में सबसे ज़्यादा और सबसे कम कौन सा जिला है? तो पटना का सबसे ज़्यादा है और शिवहर का सबसे कम है, बताया ही था मैंने। और ये हमने इकोनॉमिक सर्वे में भी किया है इस तरह के क्वेश्चन है ना, इकोनॉमिक सर्वे से ही था आपका ये क्वेश्चन। 110 है कि मई 2022 में क्वाड समिट का आयोजन जापान के टोक्यो में संपन्न हुआ। निम्नलिखित कौन सा देश क्वाड का सदस्य नहीं है? तो इसमें से क्वाड का सदस्य जो नहीं है वो ई आंसर हो जाएगा, ये चारों ही क्वाड के सदस्य हैं। 110 का आंसर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया, जापान, अमेरिका और भारत, यही तो चार हैं। हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है किस चीज़ में? इस तरह क्वेश्चन एक पक्का है बीपीएससी में आपके। 111 का क्या आंसर हो जाएगा? हाइग्रो, हाइड्रो जब भी हाई आ जाए ना, हाइड्रो हाइड्रो ये सब, तो पानी को जरूर ध्यान में ले आना, यानी कि आर्द्रता। तो आर्द्रता किसका मापेंगे हम? तो वायुमंडलीय आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज किया जाता है। आर्द्रता मापी यंत्र कहते हैं इसको। पलायन वेग का मान निम्नलिखित कौन सा सही है? तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार पर कर लो, पृथ्वी का ग्रेविटेशन आप पर काम नहीं करेगा, हवा में उड़ते उड़ते चले जाना। मतलब मैं ही कह रहा हूँ, एस्केप वेलोसिटी क्या होती है? किसी भी पिंड के वर्ल्ड, पूरे ब्रह्मांड में कोई भी पिंड जो है ना, उसके ग्रेविटेशनल एरिया से जब आपको निकलना है ना, तो आपको एस्केप वेलोसिटी को हासिल करना पड़ेगा। जब आप एस्केप वेलोसिटी को हासिल कर लोगे तो उसका ग्रेविटी आप पर काम नहीं करेगा। तो पृथ्वी का वो कितना है? तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड है, 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। जो गोली चलती है या मिसाइल चलती है वो 3 से 4 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार ही पर ही आ पाती है, मैक्सिमम 7 से 8 मैक्सिमम तक आती है। स्पेस रॉकेट जो होती है वो 9 किलोमीटर प्रति सेकंड के रफ्तार तक आ पाती है, इसलिए वो ग्रेविटी से बाहर नहीं निकल सकती। जल का उच्चतम घनत्व किस केल्विन ताप पर होता है? तो 113 का क्या आंसर हो जाएगा? इसका हो जाएगा बी, 277 डिग्री केल्विन ताप पर होता है। ओके, यानी कि 4 डिग्री सी का निकालोगे ना तो 273 में जोड़ दो 4 डिग्री सी तो केल्विन में निकल आता है। यही तो करते हैं, 273 ही तो ऐड करते हैं ना सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए, यही तो करते हैं ना। तो 273 डिग्री में 4 डिग्री जोड़ देंगे तो 277 डिग्री हो जाएगा केल्विन।
ओके, दोपहर के समय इंद्रधनुष किस दिशा में दिखाई देता है? तो 114 का क्या आंसर हो जाएगा? दिखाई ही नहीं देगा। क्यों? क्योंकि दोपहर में सूर्य जो होता है वो सर के ऊपर होता है, है ना, तो तब इंद्रधनुष बन ही नहीं सकता। इंद्रधनुष तिरछा ही जब सूर्य होगी ना तभी बनेगा, तो या तो सुबह को बनेगा या शाम को बनेगा। और ऊपर वाले में चार डिग्री क्यों ऐड किया? आप कुछ लोगों के मन में ये भी डाउट आ रहा होगा, आना चाहिए। चार डिग्री पर पानी का जो घनत्व होता है ना सर्वाधिक होता है। ओके, उच्च रेडियो तरंग वायुमंडल के किस परत से परावर्तित होती है? उच्च रेडियो तरंग की बात कर रहा है तो 115 का क्या आंसर हो जाएगा? आयन मंडल से परावर्तित होती है। यंत्र जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है, किसको? विद्युत को यांत्रिक में बदल रहा है, तो क्या होगा? वो विद्युत मोटर ही तो होगा। मोटर का काम क्या होता है? स्विच। देखो जब भी किसी का देखना हो तो देखना इनपुट क्या जा रहा है, आउटपुट क्या मिल रहा है। इनपुट यहाँ पर क्या है? बिजली इनपुट है, आउटपुट क्या मिलता है? मोटर से आप कुछ भी करो, मोटर चलाओ, पानी वाला मोटर चलाओ या पंखा वाला मोटर चलाओ, मोटर तो मोटर का ही काम करेगा ना। बल्ब टूटने पर तीव्र आवाज़ क्यों होती है? 117 का आंसर सबको पता होना चाहिए, बाहर की वायु तेजी से बल्ब में आती है, इसका आंसर ए दिया हुआ है। ओके, 118 किस किसी तरंग गति में तरंग दैर्घ्य किसके समतुल्य है? तो 118 का आंसर हो जाएगा, 118 का आंसर दिया हुआ है ई, यानी कि तरंग गति एक पूर्ण चक्र करने में जितनी दूरी तय करती है उसे तरंग दैर्घ्य कहते हैं। तरंग गति में तरंग दैर्घ्य दो लगातार श्रृंग या गर्त की न्यूनतम दूरी होती है, ये गति द्वारा निरूपित किया जाता है, है ना। तो इसका आंसर इसमें से ई हो जाएगा, कोई सा भी सही नहीं है। ओके, आगे बढ़ेंगे, ये समझ में आ गया। देखो इसमें होता क्या है, दो लगातार गर्त की दूरी ले लो या दो लगातार श्रृंग की दूरी ले लो, तभी तो होगा ना। या तो इन दोनों की दूरी ले लो या तो इन दोनों की दूरी ले लो, तभी तो होता है। इसीलिए तो इसका आंसर ई दिया हुआ है ना। ओके, ए और बी दोनों मिला के बनता है किसी का भी तरंग दैर्घ्य, समझ रहे हो, वेव लेंथ जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं। अगले पर चलते हैं, यांत्रिक शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? यांत्रिक शक्ति पूछ रहा है तो इसका तो वॉट होगा। यांत्रिक शक्ति का एसआई मात्रक वॉट है, जबकि कार्य का मात्रक क्या है? जूल है। बाकी का तो पता ही होगा। एनीमोमीटर, बोलोमीटर, टैकोमीटर, पायरोमीटर, और इधर दिया हुआ है कौन सा सुमेलित नहीं है। 120 का आंसर क्या हो जाएगा? टेको टैकोमीटर जो दिया हुआ है दबाव अंतर मापने के लिए, ये गलत है। टैकोमीटर एक प्रकार का थियोडोलाइट है जिसे दूरी, ऊंचाई और दिशाओं को तेजी से माप के लिए डिजाइन किया गया है। किसका किसका मैंने बोला? दूरी, ऊंचाई और दिशाओं को मापने के लिए टैकोमीटर का यूज किया जाता है। ट्रैक्स और टैको को याद रखना। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि कोयले खान में किस गैस की उपस्थिति के कारण प्रायः आग लगने की घटना होती है? तो मीथेन गैस होता है जिसके कारण आग लग जाते हैं वहाँ पर। आयरन का अयस्क कौन सा है इसमें से? 122 का आंसर क्या हो जाएगा? हेमेटाइट है। लाइमस्टोन तो चूना पत्थर हो गया। निम्न से कौन सा गैस नोबेल गैस के नाम से जाना जाता है? तो 123 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, हीलियम।
नोबेल गैस छः हैं, कौन कौन से? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब नोबेल गैस हैं। एनालजेसिक एनालजेसिक ड्रग के रूप में किस हेलोजन ग्रुप का उपयोग किया जाता है? तो ब्रोमीन का उपयोग करते हैं इसके लिए। ओके, और इस बीमारी में क्या होता है? इसका वाष्प आंख, नाक, गले को हानि पहुंचाता है। कीटनाशकों के निर्माण में ब्रोमीन का उपयोग किया जाता है। बस यही तो है। वैसा विलयन जो लाल लिटमस को नीला कर देता है का पीएच मान क्या होगा? लाल को नीला कर रहा है तो 125 का आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर दिया हुआ है ई, यानी कि विलियम जो लाल लिटमस को नीला कर देता है वो क्षार होता है, यानी कि जब एसिडिक डालते हैं तो नीला वाला लाल हो जाता है। अब इसको कैसे याद रखें भाई? एसिड डालने पर जल जाता है, जलने पर कोई चीज़ लाल हो जाता है, है ना। और जब रेड पर हम डालेंगे बेस तो ये फिर से नीला हो जाएगा। तो इसमें से बेस का तो कोई है ही नहीं, सात से ज़्यादा पीएच होना चाहिए ना बेसिक के लिए, क्षार के लिए। नीला थोथा Epsom salt, baking soda, caustic soda, तो 126 का नीला थोथा क्या हो जाएगा? Copper sulphate. ए का चार दो ऑप्शन में है, यानी कि इन दोनों को पहले काट दो। ओके, इप्सम सॉल्ट तो मैग्नीशियम सल्फेट पर चलते हैं। तो बी का तीन किसमें दिया हुआ है? दोनों में दिया हुआ है। बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। इसका आंसर सी का पर क्या इसमें जाएंगे हम? सोडियम बाइकार्बोनेट पर ए पर चले जाओ तो सी का वन, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर डी होना चाहिए। और इप्सम सॉल्ट क्या है? तो अभी हमने मैच कर ही लिया। और कौन बचा हुआ था? कास्टिंग सोडा को क्या कहा जाता है? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड कहा जाता है बंधुओं, इसको ज़रूर याद रखना। मैच हो गया सारा, इसका आंसर डी है। 127 पर चलते हैं। निम्न में से किस बहुलक का प्रयोग नॉन स्टिक पैन में के उत्पादन में किया जाता है? वो जो एक ऐसे पैन बनते हैं जिसमें चिपकता नहीं है खाना बनाते समय, तो उसको उसके बनाने में कौन सा किया जाता है यूज, ये पूछा है आपसे बहुलक। तो 127 का आंसर क्या हो जाएगा? टेफ्लॉन का यूज किया जाता है। ओके, वर्षा की मात्रा निम्नलिखित में सबसे अधिक निर्भर करती है किस चीज़ पर? तो वायुमंडल की आर्द्रता पर। और वीडियो पसंद हो तो लाइक ज़रूर करना, बहुत देर बोलना पड़ता है लगातार। भीगे कपड़े को पूरी तरह से ढकने पर एलपीजी सिलेंडर में लगी आग क्यों बुझ जाती है? क्योंकि उसका तब ऑक्सीजन पहुंचना बंद हो जाता है। सिलेंडर की गैस का ऑक्सीजन से संपर्क टूटने के कारण ये आंसर होना चाहिए। और ये सब चीज़ आपको पता भी होना चाहिए, घर में भी आपके काम आ सकता है कभी सुरक्षा के रूप में। ट्रांजिस्टर एक उपकरण है किस तरह का? तो इसमें दिया है तीन सिरे वाला। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है? फूलों का उत्पादन फ्लोरिकल्चर, मधुमक्खी पालन सेरीकल्चर, फल का उत्पादन पीसीकल्चर, रेशम कीट पालन एपीकल्चर। तो एक सौ इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फूलों का उत्पादन सही है, ये पूछा है तो फ्लोरिकल्चर कहलाता है। मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? मधुमक्खी पालन को कहते हैं एपीकल्चर। और फल उत्पादन को बोलते हैं पोमोलॉजी।
है ना। उसके बाद से क्या बोला ना, रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहा जाता है। मछली पालन को क्या कहते हैं? मछली पालन को पिसीकल्चर कहते हैं। खीरे को काटकर उस पर नमक डालने से किस क्रिया के द्वारा पानी निकलता है? तो परासरण क्रिया के द्वारा पानी निकलता है। फूलों को सूंघने पर हमें सुगंध का एहसास क्यों होता है? 133 का आंसर हो जाएगा ए, फूलों से सुगंधित तेलों के वाष्पीकरण के कारण। यीस्ट क्या है? तो 134 का आंसर क्या हो जाएगा? ये कवक है। एजोला एक प्रकार का क्या है? 135 का आंसर क्या हो जाएगा? जलीय फर्न होता है एक एजोला। बायोगैस निम्न से किससे मिलकर बनता है? तो 136 का आंसर क्या हो जाएगा? बी, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और हाइड्रोजन से मिलकर बनता है। निम्न से रक्त का कौन सा भाग संक्रमण से रक्षा करता है? तो 137 का आंसर क्या हो जाएगा? व्हाइट ब्लड सेल है जो संक्रमण से रक्षा करता है। वह भोजन जो भोजन के प्रति इकाई द्रव्यमान में अधिक कैलोरी देता है वह है, 138 का आंसर क्या हो जाएगा? वसा। वसा कार्बोहाइड्रेट्स हमेशा ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करवाती है हमारे शरीर को। निम्नलिखित रोग को उसके उपयुक्त कारणों से मिलान कीजिए। किसके कारण होता है? खैरा, एनीमिया, स्कर्वी और गॉइटर जिसको घेघा कहते हैं। ओके, इसको मैच कर लेते हैं। तो क्या होगा? खैरा रोग किसकी कमी से होता है? तो जिंक की कमी से होता है। एक अचार एनीमिया किसकी कमी से होता है? तो आयरन की कमी से, बी का बी, दो का बी हो जाएगा। स्कर्वी तो विटामिन सी और घेघा तो विटामिन, घेघा आयोडीन की कमी से होता है। एनीमिया में आयरन होगा ना, बी का सी होगा ना, खैरा जिंक की कमी से, स्कर्वी विटामिन सी हो गया और गॉइटर हो गया ये आयोडीन की कमी से, मैच हो गया। इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक का, वन का डी, दूसरे का सी, तीसरे का ए, चौथे का बी हो जाएगा। ओके, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला है और आज का आखिरी क्वेश्चन, जल प्रवाह पौधों में किसके ऊतक के, किस ऊतक के द्वारा होता है? तो जाइलम के द्वारा जल जाता है और फ्लोएम के द्वारा फूट जाता है। आसान था आज का सेट। ओके, आप लोगों का अच्छे मार्क्स आए होंगे आई होप. बाकी सेट जैसा भी लगा हो ज़रूर बताना। Thank you so much.